तो गाइज़ यहाँ पे अगर आप सभी लोगों को फेसबुक के एप्लीकेशन में इस तरीके से प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे लिखा रहता है you can't use this features right now. तो अगर आपको इस तरीके से जो है प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और दोस्तों अभी तक आपने लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो आप अपने फ़ोन में जो है फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करिए। ओपन करने के बाद दोस्तों आप देखिए कि आपको इस तरीके से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और अगर आपको आ रहा है तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट करना है। सबसे पहले अपडेट करिए और सेटिंग में जाइए। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करनी है और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और दोस्तों यहाँ पे आपको फेसबुक लिख के सर्च करना है। फेसबुक आप जैसे के जैसे ही लिख के सर्च करेंगे तो आपका जो फेसबुक एप्लीकेशन है वो आएगा, तो उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद दोस्तों स्टोरेज पे जाइए और क्लियर डाटा कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और गाइज़ यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट ज़रूर करना है गाइज़। अगर अपडेट आप नहीं करेंगे तो आपको नए नए फीचर्स जो कि फेसबुक में आते हैं वो यहाँ पे आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको समय समय में अपडेट करते रहना है। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।